और akhilesh yadav के एक बयान पर जंग छिड़ी हुई है।
उन्होंने मठों की तुलना माफिया से कर दी है।
अखिलेश के बयान पर साधु संत बेहद नाराज हैं
उन पर सनातन के अपमान के आरोप भी लग रहे हैं।
और बीजेपी अब हमला बोल रही है।
akhilesh yadav से माफी की मांग भी की जा रही है।
मठाधीश और माफिया में कोई ज्यादा फर्क नहीं होता।
कभी गोरखपुर पर bulldozer तो कभी मठ पर सवाल। अखिलेश की सियासत का विवादित काल है।
मठाधीश और माफिया में कोई ज्यादा फर्क नहीं होता।
akhilesh yadav ने न सिर्फ नए विवाद को जन्म दिया है, बल्कि सनातन समाज पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं, क्योंकि मठ पर बैठने वाले मठाधीश हिंदू धर्म में सर्वोच्च माने जाते हैं, जिनकी तुलना akhilesh yadav ने माफिया से कर दी।
मठाधीश और माफिया में कोई ज्यादा फर्क नहीं होता।
अब akhilesh yadav के इसी बयान पर बीजेपी हमलावर है। बीजेपी का आरोप है akhilesh yadav ने न सिर्फ सनातन धर्म का अपमान किया है, बल्कि उन्होंने साधु संतों को भी नीचा दिखाने की कोशिश की है। इसके लिए akhilesh yadav को माफी मांगनी चाहिए।
ये उनके बुद्धि का खोट है और कितनी अल्पज्ञानता है कि वो पवित्र जो मठ हैं, जो हमारे सनातन धर्म और विभिन्न संप्रदायों का एक नेतृत्व करते रहे हैं और इस देश की संस्कृति को बचाए रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है।
बीजेपी विरोध करते करते इंडी अलायंस के लोग हिंदू और सनातन विरोध कैसे करते हैं उसका एक और परिचायक आज akhilesh yadav जी ने दिया है, जब वो कहते हैं कि मठाधीश और माफिया में ज्यादा फर्क नहीं होता। सोचिए, क्या किसी और धर्म के लिए बोला जा सकता है? और ये वही पार्टी है जिसने रामचरितमानस को बदनाम किया, ये वही पार्टी है जिसने हिंदू धर्म को धोखा बोला, ये वही पार्टी है जिसने गर्व मनाया कि हिंदू राम भक्तों पर उन्होंने गोलियां चलाई, और इनके साथी वो है जो सनातन समाप्त, सनातन को बीमारी, तिलक लगाने पर ऐतराज, जिस प्रकार से ये लोग राम मंदिर को गुलामी की निशानी बोलते हैं।
अपराध में जाति देखने वाले और मठ के मठाधीश को माफिया बताने वाले अखिलेश अब संतों के भी निशाने पर हैं। आगरा में अखिलेश की तस्वीर के साथ कुछ लोगों ने प्रदर्शन किया। साथ ही कहा, akhilesh yadav ने सनातन का अपमान किया है, सनातन के धर्मगुरुओं का अपमान ठीक नहीं। अखिलेश को सनातनी से माफी मांगनी होगी। अखिलेश के खिलाफ केस दर्ज करने की मांग हो रही है। यानी akhilesh yadav अब अपने ही बयान में फंसते जा रहे हैं, क्योंकि साधु संत Samajwadi Party के खिलाफ हल्ला बोल चुके हैं।
सनातनी हिंदुओं के धर्म गुरु जो मठाधीश होते हैं उनको माफिया कहा है akhilesh yadav जी ने। ये बिल्कुल ही सनातन विरुद्ध इन्होंने वक्तव्य दिया है, इसकी घोर निंदा करते हैं और इन पर कार्रवाई होनी चाहिए। ये सनातन विरोधी हैं, इनके सामने मौला मुल्ली टोपी लगा करके अगर पहुंच जाए तो इनके लिए वो सब कुछ है, उनके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार रहते हैं।
जैसे रावण का अंत हुआ वैसे ही उत्तर प्रदेश में कम से कम माफियाओं का अंत बहुत जल्द पूरी तरह से सुनिश्चित होगा, ऐसी हम ईश्वर से भी कामना करते हैं। और जिस प्रकार मठाधीश शब्द को अपमानित किया है उसका कहीं ना कहीं परिणाम भी akhilesh yadav को भुगतना होगा।
खैर, जिस तरह से Samajwadi Party अध्यक्ष के खिलाफ संतों का आक्रोश है, वो पार्टी के लिए भी अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि मठाधीश को माफिया बताने का अंजाम आगामी उपचुनाव में भुगतना पड़ सकता है, जैसा कि बीजेपी और संत समाज की खुली चुनौती है। Bureau report, news 18।
Mhow कांड के सभी आरोपी गिरफ्तार किए जा चुके हैं
पुलिस की पूछताछ में महू के शैतानों ने अपना गुनाह कबूल भी कर लिया है।
और जिस हैवानियत के खेल का मास्टरमाइंड अनिल है,
जिस दरिंदगी का चेहरा है मास्टरमाइंड रितेश।
इन दोनों दरिंदों ने कबूल किया है कि इन्होंने महिला के साथ दरिंदगी की थी।
जिस्म छलनी, रूह छलनी, दहला देगी वो रात, दहला देंगे 90 मिनट। रेपिस्ट को गोली मार दो या फिर गोली मार दो मुझे। जामगेट हैवानियत, सलाखों में शैतान, 100 पुलिस वाले, महू में ऑपरेशन भेड़िया। कभी वो चीखती है तो कभी वो दर्द में कराहती है। जिसने पुलिस वालों को कहा उन रेपिस्ट को गोली मार दो या फिर मुझे, ये वो चित्कार है, ये वो दर्द है जो किसी को भी अंदर तक छलनी कर दे। महू के जाम गेट में मंगलवार बुधवार की दरमियानी रात दरिंदों की बुरी नजर का शिकार बनी ट्रेनी आर्मी ऑफिसर की महिला मित्र। दोनों ट्रेनी आर्मी ऑफिसर इंदौर के खूबसूरत पिकनिक स्पॉट जाम गेट पर आए थे, लेकिन उन्हें नहीं पता था एक रात उन्हें ऐसा सदमा देगी।
मंगलवार बुधवार की दरमियानी रात दरिंदे अनिल की नजर ट्रेनी आर्मी ऑफिसर और उनकी महिला मित्र पर पड़ी।
ये वहीं पास के जंगलों में छुपे हुए थे, तो इनको काफ़ी सघन सर्चिंग के बाद जो है काफ़ी सारी पुलिस की टीमें दबिश दे रही थी। उसके उपरांत इनको पकड़ा है और इनका घटना में पूरा रोल रहा है और ये वहाँ पे मौजूद थे जब ये लूट की वारदात और आगे के घटनाक्रम को अंजाम दिया जा रहा था।
कई घंटों से पुलिस की आठ टीम सर्च ऑपरेशन चला रही थी इन दरिंदों को दबोचने के लिए। पहले दो आरोपी गिरफ्तार हुए, फिर एक और आरोपी। उसके बाद शुक्रवार को तीन और आरोपी पुलिस के हत्थे चढ़ गए। जिस हैवानियत के खेल का मास्टरमाइंड अनिल है, जिस दरिंदगी का चेहरा है मास्टरमाइंड रितेश, इन दोनों दरिंदों ने कबूल किया दोनों ने महिला के साथ दरिंदगी की थी।
मुख्य मुख्य रूप से तो इस घटना के जो मास्टरमाइंड हैं वो अनिल और रितेश नाम के व्यक्ति हैं। उसके अलावा जितने भी ये चार अन्य लोग जो हैं उनके सहयोगी थे। उन्होंने जो है मिलकर इस घटना को अंजाम
दरअसल मंगलवार बुधवार की दरमियानी रात दोनों ट्रेनी आर्मी ऑफिसर अपनी महिला मित्र के साथ जामगेट घूमने गए। रात के करीब ढाई बजे का वक्त था। गाड़ी की लाइट और म्यूजिक की आवाज सुनकर आरोपी अनिल की नजर पड़ी, जिसने अपने साथियों को बुला लिया। लूटपाट के इरादे से पिस्टल की नोक पर आरोपियों ने 10 लाख की डिमांड की। एक ट्रेनी आर्मी ऑफिसर और उनकी महिला मित्र को 10 लाख रुपए लाने के लिए छोड़ दिया गया। इधर बंधक बने ट्रेनी ऑफिसर और उनकी महिला मित्र दहशत में थे। लूटपाट ही नहीं, दरिंदों की बुरी नजर महिला पर पड़ी। उसके बाद जो हुआ वो थर्रा देता है।
दिया। प्रथम दृष्टया पूछताछ में उन्होंने घटना के जो तथ्य सामने आए हैं और जो एफआईआर है उसको उन्होंने स्वीकार किया है कि वो उस घटना को उन्होंने अंजाम दिया है।
अनिल और रितेश का क्रिमिनल रिकॉर्ड है। दरिंदे अनिल पर पांच और रितेश पर कई मामले दर्ज हैं। क्या इन दरिंदों ने पहली बार किसी महिला को शिकार बनाया या फिर इनके काले कारनामों की फहरिस्त लंबी है? इसकी तफ्तीश जारी है। इंदौर में मिथिलेश गुप्ता के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज।